जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो पे हम बात करेंगे यहाँ पर क्लास 12th English के अंतर्गत जो आपका सेक्शन डी यानी कि लिटरेचर हमारा जो बुक है, ठीक है ना। तो आज के इस वीडियो में 40 नंबर आपका पक्का होने वाला है। सबसे पहली बात करें 40 नंबर, जी हाँ, आज के इस वीडियो में बात करेंगे Prose के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको तैयार करने हैं, Poetry का, ठीक है ना, जो भी आपका यहाँ पर सेंट्रल आइडिया या स्टेंजा जो भी आता है, इसके बाद Supplementary, ठीक है ना। तो कह सकते हैं Prose, Poetry, Supplementary, ये वन शॉट वीडियो आपका होने वाला है। आप सभी काफी ज्यादा कमेंट कर रहे थे कि भैया Supplementary के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए, Prose के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताइए, Poetry में क्या क्या तैयार करना है। तो अब आपको टेंशन नहीं लेना, क्योंकि यहाँ पर ये पूरा आपका वन शॉट 40 नंबर का वीडियो आप, आपके सामने आ चुका है। तो इसको पूरा देख के जाना है, एग्जाम से पहले आपको अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चनों को एक बार देख लीजिए, ठीक है ना, पूरा आराम से मतलब मैं यहाँ पर आपको समझाऊंगा। तो चलिए 40 नंबर यहाँ पर पक्के करते हैं और आपका ये जो सेक्शन डी का पोर्शन है पूरा आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर बात करें यहाँ पर आपको अगर समझ में नहीं आ रहा कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो एक बार थोड़ा समझ लीजिए। देखिए Prose से टोटल 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें 3 क्वेश्चन आपको करने होंगे, जिसमें से 2 क्वेश्चन आपके 8 नंबर के रहेंगे, 4-4 नंबर वाले, एक क्वेश्चन लॉन्ग का रहेगा जो कि आपका 7 नंबर का रहेगा। तो 8 प्लस 7 टोटल 15 नंबर Prose का मिलेगा। अब बात करें Poetry में 10 नंबर का क्वेश्चन आएगा, जिसमें 2 क्वेश्चन आपके यहाँ पर इस प्रकार से पूछ जाएंगे, एक स्टेंजा रहेगा 6 नंबर का और एक सेंट्रल आइडिया रहेगा 4 नंबर का। तो 4 प्लस 6 यानी कि टोटल 10 नंबर Poetry का पक्का करेंगे अभी, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट स्टेंजा, सेंट्रल आइडिया सब कुछ देखेंगे हम, ठीक है, इसी वीडियो में। फिर बात करेंगे Supplementary Reader की, जो कि 15 नंबर का रहेगा। तो इसमें भी आपको इसी प्रकार से Prose की तरह है, दो लॉन्ग के, दो शॉर्ट के, एक लॉन्ग का क्वेश्चन जो कि यहाँ पर 15 नंबर का इसका रहेगा। तो आपको ये चीजें समझ में आ गई कैसे इससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन और आंसर को हम। चलिए पहला क्वेश्चन यहां से Supplementary से आपके सामने है। हम लोग Supplementary से ही स्टार्ट करते हैं, इसी प्रकार से लगातार आपके सामने मैं पूरे क्वेश्चन रख दूंगा, तो टेंशन नहीं आपको लेना, बस बने रहना मेरे साथ, है ना। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए आपके सामने कह रहा है what was the third level. Question को यार आराम से समझिएगा, क्योंकि अगर आपकी तैयारी बेहतर नहीं हुई है तो मैं गारंटी देता हूं आप इस वीडियो को पूरा वॉच करिए आराम से, बिल्कुल आराम से इन क्वेश्चनों को आप समझ जाएंगे, पूरा हिंदी के साथ बताएंगे, है ना, तो दिक्कत नहीं लेना आपको। चलिए question what was the third level, यानी कि थर्ड लेवल क्या था, and where was it situated, और यह कहाँ स्थित था, क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है। तो चलिए इसका आंसर देखिएगा, थर्ड लेवल चैप्टर से तीसरा स्तर बोल सकते हैं इसको, थर्ड लेवल को, है ना, तो इसी चैप्टर से है। इसका आंसर आपके सामने है कि the third level refer to the subway of the Grand Central Station. इसका रिफर का मतलब होता है, यहां पर देखिए एक प्रकार से बता रहा है कि ये कहां पर स्थित था, मतलब ये प्रेजेंट करता है एक प्रकार से ग्रांड सेंट्रल स्टेशन को ये जो है प्रेजेंट करता है इन न्यूयॉर्क, जो कि न्यूयॉर्क में है, ठीक है ना। न्यूयॉर्क शहर आप जानते हो कि कहाँ का शहर है, अमेरिका का। तो यहाँ पर यॉर्क लिखा ना, न्यू के बाद ऐसे न्यू और यहाँ पर वाई ओ आर के न्यूयॉर्क है, ठीक है, समझ लीजिएगा। तो न्यूयॉर्क में है। इसके बाद third, this third level was not present there physically but, यानी कि जो थर्ड लेवल था ये फिजिकली भौतिक रूप से उपस्थित नहीं था, है ना, भौतिक रूप से ये उपस्थित नहीं था। But Charlie climbed to it, it to be present there. The third level was the was at Grand Central Station in New York. यानी कि इसमें कहने का मतलब जो थर्ड लेवल था वो एक प्रकार से प्रेजेंट करता है सबवे जो कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन न्यूयॉर्क में है, लेकिन ये फिजिकली रूप से उपस्थित नहीं था वहाँ पर। जब चार्ली वहाँ पर चढ़ जाता है, है ना, चढ़ जाता है जब मतलब चार्ली जो है जाता है ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में और चढ़ जाता है सेकंड लेवल पर, लेकिन उसको लगता है कि मैं थर्ड लेवल पर हूँ, तो इसलिए बताया गया कि ये फिजिकल रूप से उपस्थित नहीं था और यहाँ पर चार्ली जो है जाता है ट्रेन पकड़ने के लिए, मतलब कोई उसको घर जाना था। तो इसका आंसर आप ऐसे कर देंगे, ठीक है ना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दूसरा दिया गया है, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। How did Charlie enter in the third level, नहीं कि जो चार्ली है वो किस प्रकार से इंटर मतलब प्रवेश करता है थर्ड लेवल पर, कैसे प्रवेश करता है थर्ड लेवल पर। चलिए इसका आंसर देखिए आपके सामने है। तो आंसर आपको देना है Charlie had been late at his office, यानी कि चार्ली को जो है ऑफिस पर लेट हो जाता है, देर हो जाती है। The desire to reach home early, यानी कि उसकी इच्छा थी कि वह जल्द ही घर पहुंच जाए और ऑफिस पर लेट हो चुका था। आप जानते हैं ना, जैसे किसी व्यक्ति को लेट हो जाता है उसको जल्दी जाना होता है तो वो जल्दीबाजी में कहीं पर भी भागते दौड़ते मतलब ऐसा करता है, तो वही उसका हाल था। उसको ऑफिस में लेट हो गया और वो जल्दी से घर पहुंचना चाहता था। So he want to Grand Central Station catch subway train, और इसलिए वो जल्दी से ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन से एक ट्रेन पकड़ना चाहता था, ठीक है ना। He was lost in corridor, यानी कि वह फिर गलियारे में खो गया। कॉरिडोर मतलब समझ रहे हैं गलियारा, यानी कि आप जानते होंगे जब आप ट्रेन पकड़ने के लिए किसी प्लेटफॉर्म पर जाते हैं तो आप देखते होंगे वहाँ पर मतलब जैसे कोई बड़ा स्टेशन है बहुत बड़ा, तो अगर वहाँ पर आप जाएंगे तो फिर थोड़ा सा इधर उधर घूम जाएंगे, मतलब कहें तो भुला जाएंगे, भूल जाएंगे, ठीक है ना। तो वही हाल इसका हुआ, गलियारे में क्या हुआ, वो खो गया। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर he thought it was a second level, यानी कि उसको जाना था सेकेंड लेवल पर, but he had reach the third level, और उसको लगा कि वो थर्ड लेवल पर पहुंच गया। तो ये इसका आंसर है, आप लोग स्क्रीनशॉट भी करते जाइएगा अगर दिक्कत आ रही है। और इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन करा what was the astrologer prediction, मतलब जो एस्ट्रोलॉगर था भविष्यवाणी करने वाला, या कहें तो ज्योतिषी कह सकते हैं ना, तो जो ज्योतिषी था उसने क्या भविष्यवाणी करी थी, तो ये टाइगर किंग चैप्टर से है, याद रखिएगा, है ना। तो देखिएगा इसका answer, the astrologer predicted that the newly born prince, यानी कि जो नया जन्मा हुआ एक राजकुमार या बच्चा था, यानी कि राजा का uh, जो लड़का था, मतलब न्यू बॉर्न यानी कि जो नया जन्मा हुआ था, उसके बारे में भविष्यवाणी क्या की थी देखिए, will grow up to become the hero of heroes, यानी कि हीरो मतलब नायक बोल सकते हैं ना, नायक, ये नायकों का नायक मतलब एक प्रकार से बहुत बड़ा पराक्रमी राजा बनेगा।
ब्रेव ऑफ द ब्रेवेस्ट, बहादुरों से भी बहादुर, ठीक है ना, एंड ग्रेट वॉरियर, एक महान योद्धा बनेगा उस नए जन्मे हुए बच्चे के बारे में प्रेडिक्शन मतलब भविष्यवाणी की एस्ट्रोलॉजर ने। अब देखिए ही आल्सो प्रेडिक्टेड दैट, और इसने ये भी भविष्यवाणी करी, क्या किया देखिए, predicted that the baby was born in hours of the bull, the, uh, bull and the, uh, tiger were enemies, यानी कि इसने, uh, जो ये बच्चा है ऐसे नक्षत्र में या ऐसे टाइम पर ये पैदा हुआ है कि इसको, uh, कुल मिलाकर पूरे लाइफ में या पूरे जीवन में बाघों से ही सिर्फ और सिर्फ इसकी दुश्मनी रहेगी, मानी कि बाघ इसके दुश्मन रहेंगे, उसी से इसको प्रॉब्लम हो सकती है। Therefore he would die because, uh, uh, other tiger, और बाघों से ही इसकी मृत्यु होगी, इसीलिए जो टाइगर किंग था वो बाघों की हत्या करता था। देखिए इसका आंसर ये हो गया आपका, अ, एक क्वेश्चन। अब देखिए अगला क्वेश्चन, यहाँ पर आपके सामने एक क्वेश्चन दिया गया है। देखिए प्रत्येक क्वेश्चन बहुत कीमती है, ठीक है ना, आपके पास जो भी टाइम है इसको पूरा वॉच करना है आपको। तो क्वेश्चन नंबर 4 है, why did the tiger king decide to marry. Tiger king जो, अ, वो राजा था, अ, मतलब उसने, अ, शादी करने के लिए क्यों डिसाइड किया था। तो बहुत सिंपल सा इस, अ, इसका आंसर है, मैं आपको बता देता हूँ। देखिए तो आप इसका आंसर लिख सकते हैं, द, अ, महाराजा यानी कि जो राजा था tiger king was delighted, uh, to see the 100 tiger, यानी कि उसने 100 बाघों को मारने के लिए एक प्रण किया था। जब ऐसी भविष्यवाणी उसको पता चली, मतलब जब वो भी उसको नॉलेज हुआ तो उसके, अ, जब पता चला तो उसने 100 बाघों को मारने का एक प्रण किया। तो इसमें वो मतलब पूरी तरह से पास नहीं हुआ, तो आपको बता दें, इसको आप याद कर सकते हैं, बाकी मैं आपको आराम से बता देता हूं। तो Maharaja has killed all the tiger in, इसके बाद देखिए his kingdom, यानी कि उसने अपने सा-, अ, राज्य के, अपनी राजधानी के सारे बाघों को मार डाला था। But the number of killed tiger was only 70, लेकिन उसको मारना था 100 टाइगर और कितने, अ, उसके राज्य में थे तो सत्तर, 70 बाघ उसने मारे। ही स्टिल नीडेड, अ, 30 मोर, और इसलिए 70 उसने, अ, मतलब मार दिए तो उसको 30 और चाहिए होंगे, ठीक है ना, 70 उसने टपका दिए, आप समझ लीजिए, तो 30 उसको और चाहिए, समझ रहे ना। तो अब भाई साहब यहाँ पर थोड़ा सा यार, अ, फन भी चाहिए ना बीच बीच में, तो इस प्रकार से उसको मतलब 30 चाहिए, तो क्या हुआ 30 more tiger to kill, uh, to full his, uh, vow, so he, uh, decide the marry, इसलिए उसको 30 बाघ और चाहिए थे और उसने शादी का या विवाह का डिसाइड किया, क्योंकि जिस राज्य में वो विवाह करना चाहता था वहां पर बाघों की संख्या ज़्यादा थी, उसने सोचा कि वहां पर हम लोग करेंगे और वहां पर भी बाघों को मारा जाए। चलिए नेक्स्ट देखिए, तो इसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है question, what was the, uh, student of, uh, of on ice programme, यानी स्टूडेंट ने, छात्रों ने आइस यानी बर्फ का प्रोग्राम क्यों रखा था। तो देखिएगा इसका आंसर आपका यहां पर हो जाएगा, the programme was student on ice with, uh, the motive to give high school student the educational opportunity to do, uh, the student, uh, study of Antarctica.
यानी इसका आंसर आपका सामने ये रखा है और इसको समझिएगा। जो स्टूडेंट ने, छात्रों ने आइस प्रोग्राम रखा था, इसका एक ही उद्देश्य था कि जिससे कि हाई स्कूल के जो छात्र थे उनको इस प्रकार से अंटार्कटिका को समझने और उसके बारे में पढ़ने का, सीखने का मौका मिलेगा। यही इसका आंसर है, समझ गए। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है describe the environment of Antarctica. Antarctica का जो पर्यावरण है, वहां का इन्वायरमेंट है, उसको डिस्क्राइब करिए। ये क्वेश्चन लॉन्ग में आएगा, ठीक है। चलिए कैसे करेंगे समझिएगा थोड़ा सा। तो इसका आंसर हो जाएगा there has never been a human existence, यानी कि जो ऑन अंटार्कटिका, अंटार्कटिका जो है वहां पर कभी भी मानव का अस्तित्व नहीं रहा है। एक्सिस्टेंस मतलब अस्तित्व, ठीक है। तो हम लोग डिस्क्राइब कर रहे हैं ना, मतलब व्याख्या कर रहे हैं, तो हम लोग पूरा पूरा बताएंगे जो भी हमें इसके बारे में नॉलेज होगा। अब इसका क्रम तो है नहीं कि हमें क्या क्या पता है, किस क्रम से लिखना, जैसे आपको पता चले वैसे लिखते जाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर हमने लिखा कि मानव का अस्तित्व तो कभी भी अंटार्कटिका में नहीं रहा है। There is twenty four hour astral light on the planets, यानी कि वहां पर एस्ट्रल लाइट मतलब कि एक संकीर्ण प्रकाश बोल सकते हैं या कह सकते हैं कि वहां पर हमेशा एक प्रकाश रहता है, ठीक है ना, एस्ट्रल लाइट। तो एक छोटा छोटा प्रकाश मतलब हमेशा जो है चलता रहता है। The visual scale range from microscopic to the mighty a different phenomenon, there are no trees. यानी कि कुल मिलाकर यहाँ पर जो अंटार्कटिका है उसका ही वातावरण बताया गया है कि वहाँ पर ना ही कोई पेड़ पौधे हैं, केवल और केवल वहाँ पर बिल्डिंग, बिलबोर्ड कुछ भी नहीं है और बर्फ ही बर्फ वहाँ पर चारों तरफ दिखाई देती है और जैसा पृथ्वी में है वैसा वहाँ पर बिल्कुल कुछ भी नहीं है, सारा कुछ डिफरेंट है। तो ये हमने व्याख्या इसकी कर दी, ठीक है ना। तो इतने क्वेश्चन आपको सप्लीमेंट्री से करने हैं। अब बात करेंगे हम लोग प्रोज की। प्रोज में देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने कौन कौन से क्वेश्चन करने हैं। ये भी पंद्रह नंबर का आता है, ठीक है ना। पंद्रह नंबर हमने कर लिया। मैंने उतने क्वेश्चन लिए हैं जो कि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके लिए, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो पंद्रह नंबर के बाद अब यहाँ पर इस अगले पंद्रह नंबर की तैयारी करते हैं। चलिए तो प्रोज में पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, दिया गया है what did M Hamel say when Franz reach in the school. जब फ्रेंच जो है स्कूल पहुंचता है तो एम हेमल ने उससे क्या कहा? तो आंसर है when Franz reach to the school M Hamel saw him and said very kindly, यानी कि जब फ्रेंच स्कूल पहुंचता है तो एम हेमल ने उससे दयालुतापूर्वक कहा, कहा kindly to go his place, अपने स्थान पर जाओ, क्विकली एंड मतलब जल्दी से कहा जाओ, और हैड बीन बिगिनिंग विथआउट, तो उसके बिना वो शुरू नहीं कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर उन्होंने कहा कि जल्दी जाओ और अपना काम शुरू करो, ठीक है ना, क्लासरूम में। चलिए इसके बाद अगला क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन कह रहा है what did M Hamel say about the language and its importance. M Hamel ने अपनी भाषा के महत्व के बारे में क्या कहा, चलिए आंसर देखिए। तो M Hamel said that the French language was very most beautiful language in the world, the clearest, the most logical. His further that they must guard it among them and never forget it. मतलब उन्होंने कहा कि जो हमारी फ्रेंच भाषा है, लैंग्वेज है, ये दुनिया की, वर्ल्ड की सबसे महत्वपूर्ण ब्यूटीफुल मतलब सुंदर लैंग्वेज यानी भाषा है, सबसे मतलब पूरे संसार की बहुत ही क्लियर और स्पष्टतापूर्वक और सुंदर भाषा है, द मोस्ट लॉजिकल, बहुत ही ज़्यादा तथ्यपरक पूर्ण भाषा है ये, और इससे हमने काफ़ी सारी चीज़ों को सीखा है और हमें इस पर गर्व है। ये सब चीज़ें उन्होंने अपनी भाषा के महत्व के बारे में कहा था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर थ्री नंबर देखिए, हु वाज मुकेश, मुकेश कौन था, and where did he belong and what was his ambition. देखिएगा इसको, इसमें आपके सामने है मुकेश वाज एक यंग बॉय, मुकेश एक नवयुवक था, belonging to the bangle making family, और वो कहाँ से बिलोंग करता था, तो फिरोजाबाद की एक चूड़ी बनाने वाली फैमिली से, चूड़ियों बनाने वा-, चूड़ी बनाने वाले परिवार से। हिज एम्बिशन, उसका उद्देश्य क्या था, was different from his family, उसका जो कहें तो एक प्रकार से उद्देश्य था वो अपने परिवार से बिल्कुल भिन्न था। As he wanted to become a motor mechanic, वह एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता था, जबकि उसका पूरा परिवार क्या बनाता था, तो भैया चूड़ी बनाते थे, ठीक है ना, चूड़ी जो पहनती हैं लड़कियां, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर आपके सामने इसका आंसर हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर दिया गया है, what does the bangle symbolise, जो चूड़ियां हैं वो किसका प्रतीक होती हैं, and what is the role of bangle makers of Firozabad. तो चलिए चूड़ियां किसका प्रतीक होती हैं, तो the bangle symbolise is Indian women's सुहाग, भारतीय नारियों के सुहाग का प्रतीक होती हैं चूड़ियां। अब इसके बाद यहाँ पर वो किस प्रकार से चूड़ी बनाने वाले अपना रोल निभाते हैं देखिए, तो the bangle makers of Firozabad produce largest quantity of bangle in the country and export bangle to all over world, यानी कि जो चूड़ी बनाने वाले हैं, अ, फिरोजाबाद के, वो बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण रोल निभाते हैं और पूरे स-, मतलब विश्व में इनकी जो है फिरोजाबाद से जो भी चूड़ियाँ बनती हैं वो पूरे विश्व में एक्सपोर्ट मतलब कि निर्यात की जाती हैं, खरीदी जाती हैं, ठीक है ना, मतलब इंडिया से बेची जाती हैं बाहर बाहर। आप देखिए इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने दिया गया है। यहाँ पर कह रहा है question, what did Douglas do inside the water to save his life, यानी कि डगलस ने अपने जीवन को पानी के अंदर कैसे सेव किया, है ना। तो चलिए इसका answer, inside the water Douglas made the, uh, strategy his, Hit the water make a big jump, यानी कि डगलस ने एक पानी के अंदर एक छलांग मारी, पैर को हिट करने के लिए एक स्ट्रेटेजी बनाई कि मैं नीचे पैर मारूंगा और ऊपर आ जाऊंगा छलांग मारने के लिए, ठीक है ना। ब-, यहाँ पर फिर एक कम टू द सरफेस, मतलब उसने सोचा कि मैं पृष्ठ पर आ जाऊंगा इस प्रकार से। Lie flat on it and paddle to the ends of the pool, but every time his strategy was failed, यानी कि ऐसा प्रयास करता रहा लेकिन बार बार उसकी जो स्ट्रेटेजी है वो फेल होती गई। He did the, uh, sorry this all continuously to save his life, और इस प्रकार से लगातार उसने प्रयास किया और अपने जीवन को बचा लिया। चलिए अगला देखिए, what did the instructor to do this, uh, to do train Douglas, यानी कि जो उसको सिखाने वाला था इंस्ट्रक्टर, जो डगलस को तैरना सिखा रहा था, उसने क्या किया। तो देखिए इसका आंसर आपके सामने यहाँ पर इसको पढ़ सकते हैं। द इंस्ट्रक्टर पुट बेल्ट, यानी कि उसने एक बेल्ट उसके चारों ओर बांधा डगलस के, ठीक है ना, and a rope to the belt went through a pulley, और उसी uh, के सहारे, मतलब कि उसी बेल्ट के सहारे उसको तैरना सिखा रहा था। Held on the ends of the rope went uh, back uh, and forth across the pool hours after hour, day after day, यानी कि लगातार दिन प्रतिदिन, महीनों, uh, हफ्तों, ये सब चीज़ें होती रहीं और वो उसको सिखाता रहा। जिसके बाद यहाँ पर लगभग आफ्टर सेवन मंथ, यानी कि लगभग ऐसा करते करते सात महीने के बाद जो इंस्ट्रक्टर था उसने डिक्लेयर कर दिया कि हाँ आप अब एक स्विमर हो। यानी कि ये सब सिखाने के बाद लगभग सात महीने लगातार इस प्रकार से प्रयास करता रहा और फिर उसके बाद जो डगलस है उसको क्या किया, जो सिखाने वाला था उसने तैराक सिद्ध कर, घोषित कर दिया या बोल दिया कि आप अब तैरना सीख गए हो। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें कहा गया है कि who was the rat trap seller, how did he make them, यानी कि जो रैट ट्रैप सेलर, अ, चूहेदानी बेचने वाला था वह कौन था एंड वो उनको कैसे बनाता था। तो इसका आंसर है कि देयर वाज ए पर्सन, यानी कि वह एक व्यक्ति था, हु हैज ए पेडलर, जो कि फेरी वाला, अ, फेरी वाला था, है ना, फेरी लगा लगा कर बेचता था। And use to wander here and there selling rat trap, he was a rat trap seller and the ride made those rat trap himself from the material he got by belonging in the store on और एट द बिग फ्रेम, यानी कि ये सब चीज़ें वो बड़े फ्रेम पर करना चाहता था, इस प्रकार से वो बेचता था और वो खुद से ही सारा का सारा प्रोड्यूस करता था, सारी चीज़ें बनाता था, ठीक है ना। तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा, स्क्रीनशॉट आप करते जाएगा क्वेश्चन का, ठीक है ना, और साथ साथ आंसर का भी। तो अगला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ पर देख सकते हैं, what was iron master did the iron master, sorry what information did the iron master and his daughter, iron master उसकी बेटी को क्या इंफॉर्मेशन पता चली, and receive at the church, माने कि चर्च से क्या उन्होंने रिसीव करा, कौन सी इंफॉर्मेशन थी। तो इसका आंसर आप ये आपके सामने इसका स्क्रीनशॉट आप कर लीजिए, छोटा सा आंसर इसको तैयार कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है why did Rajkumar Shukla want to meet Gandhi ji, यानी कि राजकुमार शुक्ला जो हैं वो गांधी जी से क्यों मिलना चाहते थे। तो आंसर आपके सामने है, देख सकते हैं। Rajkumar Shukla wanted to meet Gandhi ji to complain about the injustice of the landlord system in Bihar, यानी कि वो उनके खिलाफ, जो राजकुमार शुक्ला हैं वो अपने खिलाफ हो रहे या किसानों के खिलाफ हो रहे अन्याय के, ए, मतलब इनजस्टिस मतलब जो उनके खिलाफ अन्याय हो रहा था उसके खिलाफ वो गांधी जी से शिकायत करना चाहते थे, कंप्लेन करना चाहते थे, इसलिए वो उनसे मिलना चाहते थे, ठीक है ना। Somebody had properly, uh, probably told to speak to Gandhi ji, और इसके बारे में वो उनसे मिलना चाहते थे कि हाँ हम शिकायत करेंगे, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, कहा गया है why did Gandhi ji cheat the lawyer, यानी कि जो गांधी जी ने, अ, गांधी जी हैं उन्होंने चीट मतलब लॉयर यानी वकील को क्यों डांटा था, वकील है ना, लॉयर मतलब वकील होता है। तो इसका आंसर देखिए, Gandhi ji cheated the lawyer for collecting big fees from the share croppers Muzaffarpur. Lawyer were charging high fees from the poor share croppers who were actually unable to the maintain this livelihood. मतलब गांधी जी ने लॉयर को इसलिए डांटा क्योंकि वो, अ, शेयर क्रॉपर जो किसान थे, वहाँ के गरीब किसान थे, उनसे बहुत ज़्यादा मात्रा में फीस ले रहा था, रुपए, है ना, उनको न्याय दिलाने के लिए। लेकिन जो, अ, गरीब किसान थे, शेयर क्रॉपर्स थे, वो इतना ज़्यादा, अ, मतलब पुअर थे कि वो अपना लिवलीहुड मतलब कि अपना जो दैनिक जीवन का लिवलीहुड, जो अपना जीवन यापन होता है, वो करने में भी असमर्थ थे, ऐसे मतलब अनेबल थे, पूरी तरह से असमर्थ थे, लेकिन उनसे बड़ी फीस ले रहा था, इसलिए गांधी जी ने लॉयर को क्या किया, डांटा या फटकारा कह सकते हैं, ठीक है ना। तो यहां से आपका प्रोज का 15 नंबर और Poetry का 15 नंबर का क्वेश्चन कंप्लीट है। अब हम लोग बात करेंगे, सॉरी Supplementary का। अब हम यहां से Poetry की बात करेंगे। Prose और Supplementary हमारा यहां से हो चुका है। अब देखिए Poetry, Poetry में आपको पता है क्या क्या आता है। एक आपका सेंट्रल आइडिया आएगा, ठीक है ना, जो कि 4 नंबर का, और एक आपका 6 नंबर का स्टैंजा आएगा। तो चलिए यहाँ पर दो सेंट्रल आइडिया आपको मैं बताऊंगा, दोनों को तैयार कर लेना है, फिर हम लोग तीन जो है स्टैंजा की बात करेंगे। तो पहला आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंट्रल आइडिया है माय मदर एट 66। देखिए कैसे आप लिखेंगे इसको समझिए। तो इसको आपको लिखना कैसे, यहाँ पर ध्यान समझिएगा थोड़ा सा, बहुत ही आसान तरीके से जानेंगे। The central idea of the poem my mother at 66 compose by Kamala Das, Kamala Das के द्वारा ये लिखित है। अब इसके बाद यहाँ से लिखना स्टार्ट करेंगे आप लोग, लिखेंगे the, uh, this poem show the fear of losing her mother, यानी कि इस कविता में कवयित्री अपनी माँ के खोने का डर दिखा रही हैं। Uh, her mother in is last phase of life, उनकी माँ जीवन के अंतिम पड़ाव पर थी। And so the poetess feel that, uh, that she will pass away soon, और इसलिए कवयित्री बहुत ज़्यादा दुखी थी और वो उन, uh, उनके गुजर जाने के डर से मतलब भयभीत थी। बाकी का आप लोग इसका आंसर देखिए पूरा का पूरा लिख सकते हैं ऐसे ही, है ना।
इसके बाद देखिए यहाँ पर gets scared of this thought, और इसी विचार से वो बहुत ज़्यादा भयभीत थी कि उनकी माँ जल्दी गुजर जाएंगी। To come out of the this negative thought, इस प्रकार के उनके दिमाग में नेगेटिव यानी नकारात्मक सोच आ रही थी। सो लुक्ड आउटसाइड, और इस प्रकार से ये सोचते सोचते वो कार से बाहर की ओर देखती हैं, कार से जा रही थी, ठीक है ना। The world of outside was full of life and activity, बाहरी जो संसार था कार से देखने पर वो एकदम भरा हुआ था जीवन की गतिविधियों से। The tree यानी कि जो वृक्ष है वो दौड़ते हुए प्रतीत हो रहे थे, running fast. Children looked very happy, बच्चे बहुत ज़्यादा प्रसन्न दिखाई दे रहे थे। एंड इसके बाद at the airport they had undergo a security check, जब वो एयरपोर्ट पर सिक्योरिटी चेक के लिए जाती हैं, अब वहाँ से जब सिक्योरिटी चेक उनका होता है, ठीक है ना, उसके बाद देखिए क्या होता है यहाँ पर द पोएटिज, यहाँ पर the poetess was standing a few yards away from her mother, यानी कि पोएटिज जो कवयित्री हैं वो अपनी माँ से कुछ गज की दूरी पर फिर खड़ी हो जाती हैं। Mother she felt pained at looked at a colourless and pale face, मतलब कि यहाँ पर ये चीज़ बताई गई कि उनका पीला चेहरा और पीला आंखें, रंगहीन आंखें, ये सब देखकर कवयित्री को बहुत ज़्यादा दुख होता है। बट हाइडिंग हर टीयर, यानी कि अपने आंसुओं को वो छिपाते हुए फिर भी बोलती हैं, क्या बोलती हैं, सी you soon अम्मा, जल्दी मिलते हैं अम्मा। तो ये आपका इसका हो जाएगा। इसके बाद दूसरा आपको सेंट्रल आइडिया एक तैयार करना है जो कि है द थिंग्स ऑफ ब्यूटी का, ए थिंग्स ऑफ ब्यूटी है ना, दूसरा वाला, इसको आप तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पर आपके सामने देखिए पूरा लिखा गया अच्छे तरीके से, तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी कर सकते हैं, यहाँ से दिया गया देख सकते हैं। A things of beauty, the poem a things of beauty give message that in never diminishes fades, we can choose to beauty in the most simple and common things around. इस प्रकार से ये पूरा का पूरा दिया गया, इसको आप तैयार कर लीजिएगा। दो सेंट्रल आइडिया आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए बिल्कुल तैयार करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट स्टेंजा की बात करेंगे। ये थ्री स्टेंजा अगर आप तैयार कर लेते हैं तो बोर्ड एग्जाम में छह नंबर का ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा आपका, ठीक है ना। और कैसे सॉल्व करना है इसका आंसर भी आप देख पाएंगे। देखिए यहाँ पर आपके सामने एक माई मदर एट सिक्सटी सिक्स से पूरा स्टेंजा दिया गया। अब इसके क्वेश्चन देखिए कैसे बनेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि what did the poet see outside in the vehicle, यानी जो कवि कवि हैं या कवित्री हैं उन्होंने वाहन के चारों ओर बाहर निकल कर क्या देखा, तो वाहन के बा, बाहर जो है my mother at sixty six chapter के अनुसार उनको क्या दिखा था, तो वृक्ष दिखे थे, बच्चे खेल रहे थे, ये सब चीज़ें उन्होंने देखा था। मैं अभी मैंने अभी आपको सेंट्रल आइडिया में बताया भी हूँ। तो इसका आंसर आप देखिए किस प्रकार से लिखेंगे, आंसर में लिख देना है the poet saw young tree spreading, यानी कि जो हरे भरे पौधे हैं, यंग ट्री का मतलब हरे भरे पौधे, तो हरे भरे पौधे लहलहाते हुए उनको दिखे, आ, मतलब कि आ, और जो बच्चे थे मैरी चिल्ड्रन, बच्चे बहुत ज़्यादा प्रसन्न और खुश हो, दिखाई दे रहे थे। तो इसका आंसर आपका ये हो जाएगा।
सेकंड आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया what happened at the airport, airport पर क्या हुआ था, तो एयरपोर्ट पर क्या हुआ, security check was done, security check हुआ था, है ना। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर है what did the poet do at the airport, कवयित्री ने एयरपोर्ट पर क्या किया था, तो उन्होंने क्या किया देखिए, तो at the airport the poet again looked at her mother, पुनः से उनको अपनी माँ को देखा था, स्टैंडिंग ए फ्यू यार्ड्स, कुछ गज की दूरी पर खड़े होकर अपनी माँ को वो देख रही थी। तो ये पहला है। दूसरा वाला आपके पास यहाँ पर स्टैंजा देख सकते हैं, now we will count to twelve and we will all keep still for once on the face of the earth, let's not speak any language, let's stop for one second, ये आपके सामने दिया गया है। And move and not move our arm so much, ये आपके सामने कीपिंग क्वाइट चैप्टर से है, ठीक है। Question name of the poem and poet of this line, इस कविता का नाम बताइए और इसके कवि कौन है उसका नाम बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा the name of the poem is keeping quiet, keeping quiet chapter से है, तो ये हो गया। And name of the poet यानी कि पाब्लो नेरुदा इसके कवि हैं, तो ये हो गया। थर्ड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन देखिए कह रहा है कि what does the poet say in first two line, पहली दो लाइनों में कवि क्या कह रहे हैं, तो पहली दो लाइनों में वो कह रहे हैं कि काउंट टू ट्वेल्व, बारह तक गिनो और शांत खड़े रहो। तो in first two line the poet say count to twelve and they will all keep still, और सभी uh, लोग शांत रहो और बारह तक गिनो। अगला क्वेश्चन देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने दिया गया है what does the poet want for in one second, एक सेकेंड के लिए कवि क्या चाहता है, तो एक सेकेंड के लिए कवि चाहता है कि आप लोग सभी बिल्कुल साइलेंट रहें, अपनी भुजाओं को मत हिलाएं। तो यहाँ पर लिखेंगे for one second the poet want not to move their arm so much, ये आपका इसका हो जाएगा। तो सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ये स्टैंजा हो गया। तीसरा स्टैंडा आपका यहाँ पर देख सकते हैं, इसको आपने सॉल्व करना है आपको, ठीक है। एथिंग्स ऑफ ब्यूटी से दिया गया, पूरा का पूरा पढ़ सकते हैं और इसको सॉल्व करने का प्रयास करिएगा, काफ़ी ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर तीन स्टैंजा मैंने बता दिए, दो सेंट्रल आइडिया आपको बता दिए और बाकी का आपका प्रोज से जो है दस मैंने क्वेश्चन कराए और आठ या छः क्वेश्चन आपको सप्लीमेंट्री से। तो इस प्रकार से इतना अगर पढ़ लेते हैं तो चालीस नंबर काफ़ी हद तक आपका फिक्स हो जाएगा। वीडियो पसंद आया हो तो यार लाइक कर देना और एक एक टॉपिक पर मैं आपको लगातार वीडियो प्रोवाइड कराता रहूँगा। चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।